दमन दिव प्रशास्ताना एकसाइस डिपार्टमेंट द्वारा हलमा वाईं बीयल साइटना लिंकर तथा लिंकर मडरी लाइसेंस आपवानी नवी पोलीसी मात्र मालेतू जारोंने फाइदो करावा मातेनों होवानों आक्षेप दमन दिवना कॉंग्रेस प्रदेश अत्यक् केतन पड़ेले पत्रकार परिशत मा इश्राव यदू के बाजब सरकार अच्छे दिनना मात्र सपना बताविया अच्छे चारे हलमा एकसाइस डिपार्टमेंट द्वारा नवी जाहर करायेली पोलीसी मा नाना मध्यम वर्गना लोकोंने भारे नुकसान धवानी शकेता र अगाव प्रशासन द्वारा गौवानी जेम दमन दुव मा लिंकर माठे नी पोलीसी जाहर करवानी बाटो करिया थी जोके हलमा एक्साइस डिपार्टमेंट द्वारा लिंकर अंगेनी चाहर करायरी पोलीसी मात्रा मोटा मानसों ने फाइदो करावनारी होवानों अक्षेप तेवए करियो होतों भाजपा ने दिखा एक दमन्दीव को अच्छे दिन आज कमिशनर अफ एक्साइस डिपार्टमेंट ने एक आदेश जारी किया जॉइट सेक्रेटरी टेक्सेस ने और कुछ बड़े लोगों को फाइदा पोचाने के लिए यह नई पॉलिसी बनाए गई है जिसमें मैनिफेक्ट्रिंग ओफ वाइन मैनिफेक्ट्रिंग ओफ बीयर, मैनिफेक्ट्रिंग ओफ लिकर, बाट्लिंग ओफ लिकर और नए लाइसेंस जर स्चारा डाइसेंसेज, फीज वगयरे को सामिल किया है एक्साइ्स डिपार्मेने आज दबन परसाव्सं को सर्म आनची कि आईसी हर्कत कर रहे है मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि बड़े लोगों को फाइदा पोचाने के लिए आप ए नई पॉलिसी बना रहे है एकसाइस पॉलिसी और हमारे जो चोटे-चोटे लोग है गरीब लोग है जो बीचिस पे सैक बना के रखा है और उनको जब लाइसेंस देने की बात आई थी तो उन्होंने प्रामिस की थी दमनप्रसासने के आपको गोवा की तरच पर हम लाइसेंस देंगे तो उनके लिए क्यू पॉलिसी नहीं बनाई गए आज अगर आपको पॉलिसी सिर्फ इन बड़े लोगों के लिए बनानी थी मैनिफेक्चेरिंग के लिए तो क्यू आपने इस policy में हमारे गरीब लोगों को सामील क्यों नहीं किया, क्यों देवका और जंपोर में जो हमारे लोग वहाँ पे जो छोटे-मोटे business करते हैं, उनको क्यों license देने की बात नहीं आई, उनके लिए क्यों policy नहीं बनाएगे?